बिल्कुल, देखिए rakesh tikait जी का जो बयान है कि हम लोग बैरिकेडिंग तोड़कर दिल्ली पहुंचने का काम करेंगे और यह गूंगी बहरी सरकार को जगाने का काम करेंगे, क्योंकि भगत सिंह ने कहा था कि बहरों को सुनाने के लिए धमाका करने की जरूरत है। हम तो चार महीने से इस बॉर्डर से सरकार को चिल्ला रहे हैं, आवाज़ दे रहे हैं कि कृषि कानून रद्द करो, रद्द करो, एमएसपी पे कानून बनाओ, एमएसपी पे कानून बनाओ, लेकिन सरकार सुनने को तैयार नहीं है। तो हम दिल्ली पहुंचेंगे, लोकसभा को भी घेरने का काम करेंगे, पीएम हाउस को भी घेरने का काम करेंगे, कृषि मंत्री का आवास भी घेरने का काम करेंगे और जहां से ये कानून।
अब ये देखिए कि किसानों को बैठे हुए पूरे चार महीने हो गए हैं और सरकार बिल्कुल मुख बधिर बनी हुई है। पहले सरकार ने इनको बदनाम करने की कोशिश करी, कभी इनको जीवी बोला, कभी इनको आतंकवादी बोला, कभी खालिस्तानी बोला, और जब बात कहीं से भी आ, सरकार के समझ में नहीं आई तो सरकार ने इनको दिखाना बंद कर दिया, देखना बंद कर दिया, इन पे वार्ता करनी बंद कर दी, इनके साथ मीटिंग करनी बंद कर दी। तो अब उस किसान क्या करेगा? किसान जाहिर सी बात है कभी भारत बंद करेगा, कभी कुछ करेगा, कभी कुछ करेगा। तो कल फिर किसानों ने कहा है कि हम पूरा भारत बंद करने की अपील करते हैं। वो ये नहीं कह रहा करो, लेकिन वो अपील कर रहा है ताकि लोग सुने। और लोग बहुत ज़्यादा अजीब सी कंडीशन में मुब्तला हैं। लोग सोच रहे हैं कि किसान जो सड़कों पर बैठा है ये अपने लिए बैठा नहीं, ये अपने लिए नहीं बैठा। अगर लोग इस बिल को सीरियस समझें तो किसान की ज़मीन तो जाएगी जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आएगी आएगी, उसके बावजूद जितनी मार्केटें हैं, जितनी दुकानें हैं, जितनी आपकी गली मोहल्लों में दुकानें होती हैं, जितनी मंडी होती हैं, तमाम की तमाम बंद हो जाएंगी। ये बहुत बड़ी स्ट्रेटजी है जो ये किसान समझ चुका है। लोग ये सोचते हैं किसान बर्बाद हो रहा है, चलो हम तो चल रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं होगा। अगर ये बिल नोटिफाई हो जाता है तो पूरा भारत बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि हमारी औकात तो नहीं है मॉलों से जाकर ख़रीद के लेकर आए। जो गोभी हमें दस रुपये किलो ठेले पर मिल जाती है, हम मॉल में जाके आठ सौ रुपये किलो नहीं ख़रीद के ला सकते। जो आलू अभी बीस पच्चीस रुपये किलो मिल रहा है वो हम सत्तर अस्सी रुपये किलो नहीं खरीद सकते। तो ये वाली बात जब किसान आपको समझा रहा है तो तमाम भारतीयों को इस वाली बात को समझनी चाहिए और इन किसानों की सपोर्ट को आगे आना चाहिए। और जो वो स्ट्रीम चैनल पर देख के खुश हो रहे हैं, कुछ लोग तो मुझसे पूछते हैं अहमद रिज़वी क्या किसान बैठे हुए हैं, मतलब उन लोगों को ये भी नहीं पता कि किसान आया बैठे भी हैं या नहीं बैठे, क्योंकि वो लोग तमाम वही हैं जो तमाम के तमाम पेडेड चैनल देखते हैं, गोदी मीडिया देखते हैं। उनको यही मतलब नहीं कि ये जो किसान बैठे हुए हैं उनके लिए बैठे हैं, वो यूट्यूब तक जाने की जहमत गवारा नहीं कर रहा है। तो किसान आपके लिए बैठा हुआ है और भारत बंद का जो वो एक ऐलान कर रहा है, एक कॉल कर रहा है, वो पूरे भारतवासियों के लिए कर रहा है। वो भारत को बचाना चाहता है, भारत की ज़मीनों को बचाना चाहता है, वो हम सबको बचाना चाहता है। और ये वाली बात सबको समझनी चाहिए। और कल भारत बंद में इन किसानों को बढ़ चढ़कर आपको सबको सपोर्ट करना चाहिए।
कल किसानों ने एक संदेश दिया है कि हमारी जो चार महीने से हम किसान आंदोलन कर रहे हैं, हमारा हर चीज़ बंद हो चुका है, हम ना ही खेती कर रहे हैं और ना ही अनाज बेच रहे हैं। तो हम छब्बीस छब्बीस मार्च को पूरे देश को भारत बंद करेंगे इस कृषि कृषि कानून के खिलाफ। और किसान नेताओं ने एक ऐलान किया है कि आप अपने स्तर से इस भारत बंद को सफल बनाएं। अगर छात्र हैं तो कलम लेकर सड़क पे आएं, अगर आप मजदूर हैं तो क-, कुदाल से काम करते हैं तो कुदाल लेकर आए, अगर आप व्यापारी हैं तो दुकान बंद करके इस भारत बंद को सफल बनाने में आप अपना सहयोग दें, क्योंकि ये सरकार गूंगी बहरी सरकार है, ये लंगड़ी लुल्ली सरकार है। इस सरकार को जगाने के लिए हमको भारत बंद करना पड़ेगा, धमाका करना पड़ेगा। कल हम ये सरकार को आवाज़ कानों तक पहुंचाने का काम करेंगे। अगर ये सरकार नहीं सुनेगी तो हम धमाका करने के लिए भी तैयार हैं।
तो भारत बंद का क्या असर होगा, क्योंकि अभी बंगाल इलेक्शन भी चल रहा है?
देखिए, भारत बंद का असर पूरे तरीके से आप देखिएगा, कल पूरे तरीके से मजबूती के साथ देश का आम नागरिक, किसान, मजदूर, छात्र भारत बंदी में उतरेगा और बंगाल सहित पांच राज्य के जनता मालिकों को संदेश देगा कि आप अपना कीमती वोट भारतीय जनता पार्टी को नहीं दें, नहीं तो ये लोग बंगाल को कंगाल बनाने का काम कर, काम करेंगे, बंगाल को बेचने का काम करेंगे। हम आप समझिए, चार महीने से आसमान, खुली आसमान के नीचे धरने पर है, हमको सुनने को तैयार नहीं है। तो सुन लीजिए, आपकी भी अगर सरकार बना देते हैं भाजपा को तो आपके भी सुनने को कोई तैयार नहीं है। एक कहावत है, सोना दिया सोनार को पायल बना दिया, लोहा दिया लोहार को हथौड़ा बना दिया, वोट दिया मोदी जी को हाथ में कटोरा थमा दिया। अगर बंगाल की जनता मालिकों, असम की जनता मालिकों और तमाम राज्यों की जनता मालिकों, अगर आप भाजपा को वोट देते हैं तो ये लोग आपके राज्य को और आपकी गरिमा को बेचने का काम करेंगे, इसलिए आप भाजपा को वोट नहीं दे। एक बात बताइए ना, बंगाल का, यूपी का सीएम आदित्यनाथ योगी जी बंगाल में जाकर बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि बंगाल की महिलाओं को सुरक्षा देंगे, जिसके राज्य में एक एक बेटी को अपने बाप को सुरक्षा कर, करने में उसको गोली मार दिया जाता है। एक बेटी उन्नाव में, हाथरस में उसको गर्दन रेप करके गर्दन की हड्डियां तोड़ दी जाती है, पर पुलिस बिना परिवार को इजाजत लिए उसकी लाश को जला देता है। तो ये देश में, राज्य में क्या चल रहा है? वो महिला सुरक्षा की बात कर रहा है, वो महिला सुरक्षा की बात करते थे, बहुत हुआ महिलाओं पे अत्याचार, अब की बार मोदी सरकार, वही सरकार आज उसके ही शासन में आज महिलाओं के सेफ महसूस नहीं कर रही है। बंगाल में जिस तरीके से ये लोग जुमलेबाजी कर रहे हैं, ये हमको लग रहा है कि ये लोग कलाकार हैं। अगर तुम देश को और राज्य को कहाँ लेकर जा रहे हो? तुम लोग अगर कलाकारी ही करना है, आर्टिस्ट ही हो, तो जाकर किसी क्लब में एडमिशन करा लो, उसमें जाके कलाकारी करो। देश को, बिहार में आपने देखा होगा, विधानसभा में भाजपा के गुंडे और पुलिस ने विधायकों को मारा, जिसने जनता ने चुना है। ये लोग लोकतंत्र को मानने वाले लोग नहीं है, ये लोग संविधान को मानने वाले लोग नहीं है, ये लोग मनुस्मृति को मानने वाले लोग हैं, वीर सावरकर जैसे लोगों को मानने वाले लोग हैं। ये लोग देश को बर्बाद कर देंगे, इनको देश से उखाड़ फेंकने की जरूरत है, तभी जाकर हमारा देश बचेगा।
rakesh tikait का जो बयान है उस पर क्या कहेंगे कि लोग दिल्ली कूच करेंगे?
जब हम मतलब ऐलान करेंगे और
बिल्कुल देखिए, rakesh tikait जी का जो बयान है कि हम लोग बैरिकेडिंग तोड़कर दिल्ली पहुंचने का काम करेंगे और यह गूंगी बहरी सरकार को जगाने का काम करेंगे, क्योंकि भगत सिंह ने कहा था कि बहरों को सुनाने के लिए धमाका करने की जरूरत है। हम तो चार महीने से इस बॉर्डर से सरकार को चिल्ला रहे हैं, आवाज दे रहे हैं कि कृषि कानून रद्द करो, रद्द करो, एमएसपी पे कानून बनाओ, एमएसपी पे कानून बनाओ, लेकिन सरकार सुनने को तैयार नहीं है। तो हम दिल्ली पहुंचेंगे, लोकसभा को भी घेरने का काम करेंगे, पीएम हाउस को भी घेरने का काम करेंगे, कृषि मंत्री का आवास भी घेरने का काम करेंगे और जहां से ये कानून बना है वहां पर भी पहुंचने का काम करेंगे और कहेंगे ये सरकार से हमको ये कानून नहीं चाहिए, तुमको रद्द करना पड़ेगा। अगर ये सरकार कानून रद्द नहीं करती है तो ये सरकार को भी हम लोग रद्द करने का काम करेंगे। आपने गाँव में देखा होगा, एक गांव में चट्टी बिछाकर दवा बेचता है, चूहा मारने का दवा ले लो, उड़ीस मारने का दवा ले लो, छिपकली मारने का दवा ले लो, ले लो ले लो। हम कहते हैं भाई मेरे यहाँ चूहा नहीं है, हमको नहीं चाहिए, तो तुम क्यों दे रहे हो? किसान कह रहा है कि ये कृषि कानून नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, तो आप क्यों देना चाह रहे हैं भाई? आप इसको रद्द करना ही पड़ेगा और जब तक ये कृषि कानून रद्द नहीं हो जाता है तब तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा।
तो ये कहा जा रहा है कि कई जगह केस भी दर्ज हो रहा है rakesh tikait के खिलाफ कि ये भड़काऊ बयान दे रहे हैं।
देखिए एक बात सुन लीजिए, जो मोदी से सवाल करेगा, जो मोदी के खिलाफ बोलेगा, लोकतंत्र बचाने की बात करेगा, जो सच्चाई दिखाएगा, उसको जेल में डाला जा रहा है। ये कौन सा बड़ी बात है भाई? आपका मनदीप पुनिया जो सच्चाई दिखा रहा था उसको जेल में डाल दिए। अभी भी सैकड़ों की संख्या में तिहाड़ जेल में किसान जेल के अंदर है। ये लोग कोई बड़ी बात नहीं है, हो सकता है तो हमारे ऊपर गोली भी चला सकते हैं ये लोग। हम लोग पूरे तरीके से तैयार हैं, हम लोग डरने वाले नहीं है। ये लोग काले अंग्रेज है। जब हमारा देश गुलाम था तो यही लोग सत्ता में बैठकर चाय पर चर्चा किया करते थे अंग्रेजों के साथ। तो उन्हीं के जब ये चमचे हैं तो डिवाइड एंड रूल चलाकर हम लोग पर भी गोली चला सकते हैं, हमको जेल में डाल सकते हैं। हम लोग डरने वाले नहीं है। तुम्हारी कितनी लंबी जेल तुम्हारी देख लिया है, देखेंगे, तुम्हारी गोलियां कम पड़ जाएंगी लेकिन हमारे सीने कम नहीं पड़ेंगे। हम लोग लड़ेंगे भाई, इन काले अंग्रेज से लड़ेंगे अपने हक और अधिकार के लिए, संविधान बचाने के लिए, लोकतंत्र बचाने के लिए। हमारा बोलने का अधिकार है, संविधान हमको राइट टू स्पीच बोलने की आज़ादी देता है, राइट टू Protest धरना करने की आज़ादी देता है। हम करेंगे और इन कालो अंग्रेज से हम आज़ादी लेकर रहेंगे।
खबरों में बने रहने के लिए Forum4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।